नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS Prep एकेडमी के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। UPPCS 2020 21 जून को होना यह सुनिश्चित है। UPPCS 2020 की तैयारी के क्रम में हम लोग यहाँ पर मॉक टेस्ट का डिस्कशन कर रहे हैं। मॉक टेस्ट फर्स्ट हम कर चुके हैं, मॉक टेस्ट सेकंड भी हम कर चुके हैं। आप लोगों ने उसको देखा, आपको समझ में आ गया होगा कि इसका स्तर क्या है। आज हम मॉक टेस्ट थर्ड डिस्कस करने जा रहे हैं। ये जो मॉक टेस्ट थर्ड है, इसके अंतर्गत भी हम 150 प्रश्न डिस्कस करेंगे। 150 प्रश्न 200 अंकों के होंगे। एक प्रश्न अगर आप सही करते हैं तो 1.33 मार्क्स आपको दिए जाएंगे। अगर एक प्रश्न आप गलत करते हैं तो 0.44 मार्क्स आपके कट कर लिए जाएंगे, जैसा कि कमीशन के द्वारा किया जाता है। निगेटिव मार्किंग का ये पेपर होता है। इसको सही से दीजिए, अपना स्कोर शेयर कीजिए, अच्छा लगे दूसरों तक इसको पहुंचाइए। यहाँ पर जो कोशिशें आप लोगों के लिए की जाती हैं, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। कोरोना से बचे रहिए, घर बैठ के खूब अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। आगे क्या होगा अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर आप पढ़ते रहेंगे और स्थितियां सुधरेंगी, आयोग पेपर कराएगा, तो आपके लिए काफ़ी अच्छी कंडीशन होगी, काफ़ी अच्छा अवसर होगा। क्योंकि अगर आप पढ़े रहेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा। अगर आप पढ़े नहीं रहेंगे, अचानक फिर 15-20 दिन का पेपर अ, समय देकर पेपर होगा तो समस्या में आप आ जाएंगे। घर पर बैठे हैं, आराम से पढ़ते रहिए। ऑनलाइन माध्यम है, ऑनलाइन माध्यमों से आपको मटेरियल मिलता रहेगा। इसका PDF हम टेलीग्राम पे दे देंगे, इसका PDF हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, अन्य जो हमारे माध्यम है वेबसाइट पे हम दे देंगे, वेबसाइट के डाउनलोड सेगमेंट में हम इसको दे देंगे। लेकिन आपको पढ़ते रहना है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहना है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। चार स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, इनमें से सही कथन नहीं है। देखिए यहां पर एक स्टेटमेंट दिया हुआ है कि अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की सूचियां संबंधित राज्य सरकारों द्वारा बनाई और संशोधित की जाती हैं। ये स्टेटमेंट सही नहीं है। ये गलत क्यों है? क्योंकि इसको संसद के द्वारा बनाया और संशोधित किया जाता है, राज्य सरकारों को ये जो अधिकार है वो नहीं प्राप्त है। बाकी जो तीन स्टेटमेंट है, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की सूचियां प्रत्येक राज्य के लिए, उस राज्य के लिए, उस राज्य के राज्यपाल के परामर्श के पश्चात राष्ट्रपति द्वारा सन 1950 में जारी आदेश द्वारा बनाई गई। ए स्टेटमेंट, बी स्टेटमेंट और डी स्टेटमेंट, ये सब सही है। PDF में आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अनुच्छेद 341 है हमारा। अनुच्छेद 341 में अनुसूचित जातियों के लिए और अनुच्छेद 342 है, 341 आर्टिकल और आर्टिकल 342, 342 में अनुसूचित जनजातियों के लिए इस प्रकार के उपबंध किए गए हैं। अगला प्रश्न, स्वतंत्रता के पूर्व के दिनों में प्रारंभ में किसने संविधान निर्माती सभा का विचार प्रस्तुत किया था? तो ये संविधान निर्माती सभा का विचार किसने प्रस्तुत किया था, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये विचार प्रस्तुत किया था एम एन राय ने। कई बार ये रिपीट किया गया क्वेश्चन, कई बार ये पूछा गया है। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। एम एन राय ने ये विचार प्रस्तुत किया था संविधान निर्माती सभा का। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं।
संसद के सदस्यों की निराहारताओं से संबंधित प्रश्न पर विनिश्चय करते समय राष्ट्रपति निम्नलिखित में से किसकी राय प्राप्त करते हैं? तो अगर संसद के सदस्य की बात है तो राय किसकी लेंगे? निर्वाचन आयोग की राय लेंगे। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। निर्वाचन आयोग की राय राष्ट्रपति द्वारा ली जाती है। B option is the correct option. संविधान का जो अनुच्छेद 103 है, आर्टिकल 103 में यह प्रावधान किया गया है। अयोग्यता, निर्हरता जो भी संसद सदस्यों की होती है, सांसदों की, उनसे संबंधित जो भी प्रावधान है वो आर्टिकल 103 में किए गए हैं। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के विषय में निम्न में से कौन सा एक सही नहीं है? नीति आयोग के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। योजना आयोग को खत्म करके नीति आयोग बनाया गया था मोदी वन गवर्नमेंट के द्वारा। इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया, बिल्कुल सही बात है। इसमें एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, तो ये कथन सही नहीं है। एक पूर्णकालिक अध्यक्ष इसमें नहीं होता है, जो भी हमारे देश का पीएम होता है, पीएम इसका अध्यक्ष होता है, तो ये ध्यान रखिएगा, बी गलत है। इसका गठन जनवरी 2015 में किया गया था, अभी भी आपसे पूछा जा सकता है। और ये सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है, ये भी बात सही है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी। गलत पूछा जा रहा था ना, तो गलत यही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में राष्ट्रीय शब्द प्रभावित था किस चीज से? UPPCS का पूछा हुआ यह प्रश्न है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में जो राष्ट्रीय शब्द था यह ब्रिटिश शासन के विरुद्ध जो प्रतिक्रिया थी उससे प्रभावित था। ठीक है, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध जो प्रतिक्रिया थी उससे प्रभावित था राष्ट्रीय शब्द। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं, तो ये जो वेतन और भत्ते दिए जाते हैं ये किस निधि से दिए जाते हैं? तो ये भारत की कि राज्य की किस निधि से? तो सबसे पहले तो जान लीजिए कि ये राज्य की निधि से दिए जाते हैं, स्टेट की निधि से, और दूसरा अब इसमें है समेकित निधि या आकस्मिकता निधि, तो समेकित निधि है ना, कौन कंसोलिडेटेड जो फंड होता है स्टेट का, उससे दिए जाते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दो चीजें आपको देखनी है, एक तो भारत की कि राज्य की, दूसरी कंटिजेंसी फंड से या कंसोलिडेटेड फंड से। तो स्टेट की कंसोलिडेटेड फंड से इसको दिया जाता है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सातवां प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश का पुनर्विलोकन हेतु अधिकृत करता है? जो भी उसने निर्णय दिया है या आदेश दिया है उसका पुनर्विलोकन वो कर सके, तो यह है अनुच्छेद 137। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, अनुच्छेद 137। वैसे कभी पूछा नहीं जाएगा, लेकिन छठे प्रश्न में मैं आपको बताऊँ कि ये जिक्र कहाँ किया गया है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन राज्य की समेकित निधि से दिया जाएगा। ये संविधान का अनुच्छेद 202 है, आर्टिकल 202 है, 202 का तीसरा पार्ट जो है उसके अंतर्गत घा यह है, उसके अंतर्गत ये किया गया है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन एवं भत्ते राज्य की संचित निधि से दिए जाएँगे। लेकिन जो पेंशन है वो भारत की संचय निधि से दिया जाता है, ऐसा जिक्र किया गया है 112 में। आर्टिकल 112 का जो भाग तीन है, भाग तीन के घा के अंतर्गत यह कहा गया है कि जो पेंशन होगा वो भारत सरकार की संचित निधि से दिया जाएगा। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जानना यह है कि पेंशन अगर पूछा जाएगा तो भारत सरकार की संचित निधि से उसको दिया जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित करों में से कौन सा एक कर संघ द्वारा लगाया तथा वसूला जाता है किंतु संघ तथा राज्य सरकारों में बांट दिया जाता है? तो ये जो कर है वो कृषि आय के अतिरिक्त आय पर जो कर होता है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। कृषि आय के अतिरिक्त जो कर होता है उसको संघ तथा राज्यों में बांट दिया जाता है, लेकिन संघ द्वारा लगाया जाता और वसूला जाता है। विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुए बिना कोई मंत्री किस समय तक पद पर बना रह सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार आपने देखा होगा कि विधानसभा सदस्य लोग नहीं बनते हैं लेकिन मंत्री बन जाते हैं, तो ऐसे में कितने दिनों तक वो बने रह सकते हैं? तो ये छह माह तक का समय होता है। हमारे संविधान का जो आर्टिकल 164 है, 164 के एक में, एक सौ चौसठ का एक नहीं, एक सौ चौसठ का चार, उसमें कहा गया है कि राज्य मंत्रिपरिषद का सदस्य बिना राज्य विधानमंडल का सदस्य बने छह माह तक अपने पद पर रह सकता है। यदि छह माह के अंदर वो विधानसभा मंडल का सदस्य नहीं बन पाता है तो उसे फिर इस्तीफा देना पड़ेगा, त्यागपत्र देना पड़ेगा। तो सिक्स मंथ ध्यान रखिएगा। राज्यपालों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? दसवां प्रश्न है। दसवें प्रश्न के अंतर्गत देखिए, पढ़िए, इसमें जो दिया हुआ है वह मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है, तो राज्यपाल मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता। जैसे सेंटर में राष्ट्रपति होता है, ऐसे स्टेट में राज्यपाल होता है। तो कई बार हमको यह भी लग सकता है कि जैसे राष्ट्रपति मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है, क्या राज्यपाल भी कर सकता है? राज्यपाल मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता, और बाकी चीजें यहाँ पर सही हैं। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के तहत राज्य की विधायिका का अंग होता है राज्यपाल, और राज्यों के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति ये करता है। अभी उच्च न्यायालय की बात आई थी तो न्यायाधीशों की नियुक्ति यही करता है। इससे संबंधित आर्टिकल कौन सा है? 217। आर्टिकल 217 के तहत उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है तथा राज्यपाल के पास राष्ट्रपति की तरह आपातकालीन शक्ति होती है। मैं बोल, मैं गलत बोल गया यहाँ। यहाँ पर जो नियुक्ति होती है वह राज्य के उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति नहीं करता है, यह बात सही है। किस कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। मैं राष्ट्रपति बोल रहा था, उसकी जगह पर राज्यपाल बोल गया था, एक्सट्रीमली सॉरी। फिर से मैं इसको रिपीट कर रहा हूं। मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता, वो राज्य के न्यायाधीशों की नियुक्ति भी नहीं करता। आर्टिकल 217 में प्रेसिडेंट को यह अधिकार दिया गया है कि नियुक्ति करेंगे उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न, संसदीय शासन में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? क्या राष्ट्रपति के पास होती है, प्रेसिडेंट के पास होती है? नहीं, ये होती है पीएम के पास। किसके पास? प्रधानमंत्री के पास। वास्तविक बात यहाँ पे शब्द पे ध्यान दीजिए, ये जो वास्तविक लगा हुआ है तो वास्तविक किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास नहीं, प्रधानमंत्री के पास। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के अधीन अपराधों का विचारण करने के लिए सेशन न्यायालय को विशेष न्यायालय के रूप में विनिर्दिष्ट करने का प्रयोजन है। किस लिए ऐसा किया गया? तो इसलिए किया गया कि शीघ्र निवारण हो जाए, स्पीडी ट्रायल हो, जल्दी से निवारण हो जाए, मामला पेंडिंग न रहे। ठीक है, उन्नीस सौ नवासी का ये अधिनियम है, उसकी धारा चौदह है, उसमें सेशन न्यायालय को विशेष न्यायालय के रूप में विनिर्दिष्ट करने का जो प्रोविजन किया गया है उसका उद्देश्य है शीघ्र विचारण, शीघ्र निवारण इसका हो जाए। पार्लियामेंट द्वारा उन्नीस सौ नवासी में निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु कितनी है? तो एक नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु कितनी है? अठारह साल। आप जो वोटिंग करने जाते हैं तो कितने साल के होते हैं तब जाते हैं? तो वोटिंग के लिए अठारह साल, अठारह साल ही, अठारह वर्ष के जब आप हो जाते हैं तो आप वोटिंग कर सकते हैं और यही वयस्क होने की आयु है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई कानून बना सकती है। कैसे बना सकती है? बिना किसी राज्य की सहमति के, कि राज्यों की सहमति लेनी पड़ेगी, बिना किसी राज्य की सहमति के ये बना सकती है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अनुच्छेद जो दो सौ उनचास है उसके तहत राज्यसभा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित करके राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के किसी विषय पर संसद द्वारा कानून अगर आवश्यक लगता है उसको तो वो बना सकती है। ठीक है, और बाकी आप जानते हैं अनुच्छेद 250, दो सौ बावन, दो सौ तिरपन, दो सौ बावन में क्या है? दो या दो से अधिक राज्यों के अनुरोध पर उन राज्यों के लिए राष्ट्र, राष्ट्रीय आपात की, मतलब वो राज्यों के लिए कुछ कानून बनाने की बात होती है। दो सौ तिरपन के तहत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों के अनुपालन के क्रम में बात की गई है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अधीन राज्यों में जो राष्ट्रपति शासन होता है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन क्या है? राज्यों में जो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं, आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला प्रश्न, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन इसमें सही है? इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बाकी ये गलत है, आधे सदस्य यहाँ पे देखिए दिया है आधे सदस्य तीन वर्ष में, तो ये गलत है। एक तिहाई सदस्य यहाँ तीन वर्ष में दिया है, ये भी गलत है। तो ए ऑप्शन ही इसका करेक्ट हो जाएगा। जो राज्यसभा है ये हमारे यहाँ का ऐसा सदन है जो विघटित नहीं होता है और ये अस्थाई सदन है। कैसा सदन है? अस्थाई सदन है। लोकसभा अस्थाई सदन नहीं है, राज्यसभा जो है ये अस्थाई सदन है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और ये विघटित नहीं होता है, लेकिन एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष पर, ये ध्यान रखिएगा, एक तिहाई सदस्य और दो वर्ष पर, प्रति दो वर्ष पर ये रिटायर होते रहते हैं इसके। राज्य सरकारों को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए कौन अधिकृत है? तो यहाँ पर देखिए अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल, ये दोनों ध्यान रखिएगा, इनमें से कौन? तो यहाँ पे स्टेट पे होता है कौन? एडवोकेट जनरल, महाधिवक्ता, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ दो के तहत है ना, एडवोकेट जनरल यानी जो महाधिवक्ता होता है वो राज्य सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श देता है। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस एक संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है? तो ये कौन सा संविधान संशोधन था? ये संविधान संशोधन था चौवालीसवां, चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत ऐसा किया गया है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में हुआ था और इसमें चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत ये कहा गया कि राष्ट्रपति अगर कोई मामला चाहता है तो मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेज सकता है। अगला प्रश्न, भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिस्ट्री का क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। यह है भीमबेटका, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। भीमबेटका कहाँ है? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में है और ये पाषाण काल का स्थल है। कब का है? पाषाण काल का ये स्थल है और यहाँ पर 500 से अधिक शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं, इंपॉर्टेंट है। किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की, प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है? तो ये वेद है अथर्ववेद, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में ये बातें कही गई हैं, बताइए। उस समय लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यप उपस्थित था लेकिन वर्चस्वशाली नहीं था। क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही बात है। धार्मिक तत्व तो था उसमें लेकिन उसका वर्चस्व नहीं था कि उसी के अकॉर्डिंग सब कुछ हो, ठीक है। यानी कि धर्म ने बिल्कुल कवर नहीं कर रखा था चीजों को। उस काल में भारत में कपास के वस्त्र बनाए जाते थे, इसका भी प्रमाण मिला है। तो दोनों के दोनों बातें सही हैं, सी ऑप्शन इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक जैन तीर्थंकर नहीं था? तो जैन तीर्थंकर इसमें जो नाथ मुनि थे, नाथ मुनि जैन तीर्थंकर नहीं थे। बाकी ये चंद्रप्रभु, नेमिनाथ, संभवनाथ ये जैन तीर्थंकर थे। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। 22 नंबर प्रश्न है, सर एडविन अर्नाल्ड की पुस्तक the light of the Asia आधारित है किस पर? तो ये जो ललित विस्तार है, ललित विस्तार पर ये आधारित है, ठीक है। ललित विस्तार की जो विषय वस्तु है उस पर यह आधारित है, इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ उनहत्तर की ये पुस्तक है, अठारह सौ उनहत्तर में इन्होंने ये पब्लिश कराई थी। अगला प्रश्न, भारत में सिकंदर की सफलता के कारण क्या थे? तीन चार स्टेटमेंट दिए। उस समय भारत में कोई केंद्रीय शक्ति नहीं थी, ये बिल्कुल बात सही है, केंद्रीय शक्ति नहीं थी, सब स्टेट में बैठा हुआ था, अलग-अलग राज्यों में, और सबके अलग-अलग राजा हुआ करते थे। उनकी सेना बेहतर थी, उसे राष्ट्र विरोधी शासकों से मदद मिली, वह एक अच्छा प्रशासक था। तो इसमें वह एक अच्छा प्रशासक था ऐसा कुछ नहीं, बाकी ये वन टू थ्री सही है, बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और देखिए अब कहते हैं जो जीता वही सिकंदर, लेकिन यहां पर ध्यान रखिएगा कि उसकी जीत का कारण कहीं ना कहीं भारत में जो कमियां थी वही था। आप लोग जो भी पढ़ते हैं उसको बार बार टेस्ट दीजिए, मेरा कहना यही है। आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए, कहीं से भी ज्वाइन करिए। अगर आप पढ़ के केवल छोड़ देंगे तो आपका पेपर आज के समय में नहीं होगा, जब केवल ये मान के चलिए कि केवल तेरह गुना क्वालिफाई हो रहे हैं प्री में लोग, ये मान के चलिए कि इतनी बढ़िया वैकेंसी आ रही है लेकिन आप प्री कहीं फेल गए हो गए तो आप क्या कर पाएंगे। ऐसे में ये इंपॉर्टेंट है कि आपको अच्छी फाइट करनी है, आपको सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस करनी है, इसलिए आप कुछ ना कुछ प्रैक्टिस के लिए तैयार रहिए, अच्छे से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए, उसको आप प्रैक्टिस करिए। ठीक है, इस तरीके से आपको अपनी तैयारी को अच्छे से करना है, नहीं तो केवल पढ़ने से नहीं होगा। पढ़ के आप छोड़ देते हैं, पता ही नहीं रहता क्या पूछा जाएगा। ठीक है, कोई हेल्प की जरूरत है तो आप six three zero seven two eight one two one two पर आप कॉल कर सकते हैं। हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए, IAS Prep Academy, Play Store में सर्च करिए, और हमारी वेबसाइट है U P P S C target dot com, उस पर जाइए, बहुत सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ने को मिलेगी, है ना। चैनल पे आप बने रहिए, जिससे करंट अफेयर आपका तैयार होता रहे। मंथली करंट अफेयर यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं, उसका pdf भी हम आपको दे देते हैं। तो इस तरीके से कोई भी कोर्स, टेस्ट सीरीज, ये सारी चीजें आप ज्वाइन जरूर करिए, प्रैक्टिस करिए, कहीं से भी करिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं यहीं से करिए, लेकिन बिना प्रैक्टिस के सही नहीं होगा, क्योंकि कंपटीशन अब बहुत है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने खंबात में तोड़ी गई मस्जिद के पुनर्निर्माण के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की? तो ये आर्थिक सहायता प्रदान की थी जय सिंह सिद्धराज ने। किसने? जय सिंह सिद्धराज ने। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। गुजरात का जो चालुक्य शासक था जय सिंह सिद्धराज, और इसको माना जाता है कि ये धार्मिक रूप से बहुत सहिष्णु शासक था। तो मुस्लिम लेखक एक हुए हैं मोहम्मद औफी, उन्होंने कहा था कि खंभात की कुछ मस्जिदों हेतु उसने मुद्राएं दान की थी, है ना, मस्जिदों के लिए पुनर्निर्माण के लिए उसने मुद्राएं दान की थी। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने कृष्णा नदी की सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नगर की स्थापना की? तो एक इंपॉर्टेंट है कि एक नगर की स्थापना की, उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया, और जिसके बारे में माना जाता है कि कृष्णा नदी की दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता की थी। तो ये किसके बारे में कहा जाता है? तो ये कहा जाता है हरिहर प्रथम के बारे में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, हरिहर प्रथम ने ऐसा किया था। और सहायक नदी है कृष्णा की तुंगभद्रा, उसके दक्षिणी तट पर एक नया नगर बनाया था। इस नगर का नाम भी पूछा जाता है और उस नगर का नाम है विजयनगर। क्या नाम है इसका? विजयनगर, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार किसने प्रयोग किया था? तो ये किया था अरबों ने। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
ऋग्वेद में भरत कबीले के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा था, लेकिन भारत की जनता के संदर्भ में वैसे हिंदू शब्द का प्रयोग किसने किया था, यह प्रश्न आपको पूछा जाए, आपसे पूछा जाए तो ये अरबों ने किया था। किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक देश में राज्य किया? ये थे तुगलक वंश के। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। 1206 से स्टार्ट होता है और 1290 तक तुगलक वंश चलता है, यानी कि 84 ईयर है ना। और फिर खिजली, खिलजी वंश आता है। खिलजी सर ये नहीं, ये गुलाम वंश का शासन है, ये 1206 वाला तो गुलाम वंश का शासन है। वन मिनट, एक मिनट इसको मुझे देखना पड़ेगा। तुगलक वंश जो शुरू होता है, हम्म ये सही है, सही उत्तर तो तुगलक वंश है, लेकिन तुगलक वंश जो शुरू होता है वो 1320 से और ये चलता है 1414 तक, समझ गए। तो ये लगभग हो गया कितने साल, छह साल केवल चौरानवे साल ये हो गया ना। 1420 हो जाता तो 100 साल हो जाता, चौरानवे पंचानवे साल के लगभग में इसने शासन किया था, तो ये सबसे ज्यादा है। बाकी गुलाम वंश जो था वो 1206 से 1290 तक था, खिलजी वंश 1290 से 1320 तक था और लोदी वंश था 1450 से 1526 तक। यहाँ पर एक क्रम भी आपसे पूछा जाता है कि सबसे पहले कौन सा वंश था, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं सबसे पहले हो जाएगा गुलाम, और गुलाम वंश के बाद में हो जाएगा खिलजी, ध्यान रखिएगा गुलाम के बाद में हो जाएगा खिलजी, खिलजी के बाद में हो जाएगा लोदी, नहीं खिलजी के बाद में हो जाएगा तुगलक, और तुगलक के बाद में हो जाएगा लोदी। तुगलक, तुगलक हो जाएगा और तुगलक के बाद में हो जाएगा लोदी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, हम्म तुगलक हो जाएगा, तुगलक के बाद में लोदी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर दो उत्पादन के 50% तक कर दिया था? भूमि कर को, भूमि कर को 50% तक कर दिया था, किसने ऐसा किया था? तो इसने किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने उपज का 50% भूमि कर कर दिया था और उसको कहा क्या जाता था? उसको कहता था ये खराज। उस समय इसको खराज कहा जाता था। भारत का प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने भूमि की वास्तविक आय पर राजस्व कर निश्चित किया था। अगर यह प्रश्न पूछा जाए तो अलाउद्दीन खिलजी होगा। बर्नी ने किस सुल्तान के लिए कहा कि जब उसने राज्य प्राप्त किया तब वह सरिया के नियमों और आदेशों से पूरी तरह स्वतंत्र था? तो यह था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में भी ये बात कही जा रही है, बर्नी ने ऐसा उसके बारे में कहा था। मैं नहीं जानता कि कानून की दृष्टि से क्या उचित है और क्या अनुचित है ना, अपनी नीति की व्याख्या कर रहा है अलाउद्दीन खिलजी, वो स्वयं कह रहा है क्या उचित है क्या अनुचित मैं नहीं जानता, मैं राज्य की भलाई अथवा अवसर विशेष के लिए जो उपयुक्त समझता हूं उसी को करने की आज्ञा देता हूं। ये स्टेटमेंट भी आपसे पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न, अटाला मस्जिद और लाल दरवाजा मस्जिद को किस राज्य के शासकों ने बनवाया था? तो अटाला मस्जिद और ये जो बनवाया था लाल दरवाजा मस्जिद, तो ये बनवाया था जौनपुर के शासकों ने। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और अटाला मस्जिद 1408 में बनी थी, अटाला मस्जिद बनी थी 1408 में, और सरकी सुल्तान इब्राहिम शाह द्वारा इसको बनवाया गया था। कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था? तो महबूब ए इलाही शेख निजामुद्दीन औलिया को कहा जाता था। डी ऑप्शन करेक्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। शेख निजामुद्दीन औलिया ने सात सुल्तानों के राज्य को भी देखा था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। और एक के बाद एक सत्ताहीन होते रहे, किंतु वे कभी भी किसी के दरबार में नहीं गए। मतलब एक के बाद एक सुल्तान तो आते रहे, सात सुल्तानों को उन्होंने देखा, लगातार एक के बाद एक सत्तासीन होते रहे, लेकिन महबूब इलाही, शेख निजामुद्दीन औलिया किसी के दरबार में नहीं गए, ठीक है। सुल्तान जलालुद्दीन जो था उसने शेख से मिलने का बहुत प्रयास किया, यहाँ तक कि उसने शेख के प्रिय शिष्य थे अमीर खुसरो। कभी आपसे पूछा जाए अमीर खुसरो किसके, किसके शिष्य थे, तो अमीर खुसरो जो थे ये इन्हीं के शिष्य थे, शेख निजामुद्दीन औलिया के। तो अमीर खुसरो के माध्यम से बहुत बार प्रयत्न किया लेकिन नहीं मिल पाए थे। अगला प्रश्न है, दो सूचियां हैं आपको सुमेलित करना है, संधियां हैं और युद्ध दिया हुआ है, तो कौन सी संधि कौन सी युद्ध से रिलेटेड है ये आपको बताना है। तो इसमें आप देखिए ये हो जाएगा द्वितीय कर्नाटक युद्ध, ये था पांडुचेरी की संधि। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, ये मंगलौर की संधि। और तीसरा है ये तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है ये श्रीरंगपट्टनम। और ये अगला है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सालाबाई संधि। तो तीन पाँच चार एक, तीन पाँच चार एक बी ऑप्शन में दिया हुआ है, तो यही करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा इसको। अगला प्रश्न है, इसमें स्टेटमेंट दिए हुए हैं, जब 1748 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली ने पंजाब पर आक्रमण किया तब उसे मुगल सेना ने सरहिंद के निकट पराजित किया। क्या ये पहला स्टेटमेंट सही है? पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अहमद शाह अब्दाली ने पंजाब पर जब आक्रमण किया था तो मुगल सेना ने उसको पराजित कर दिया था। दूसरा है, पानीपत के तीसरे युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने शाह आलम द्वितीय को मुगल सम्राट मानने से इनकार कर दिया था। क्या ये दूसरा सही है? ये दूसरा गलत है। दूसरा क्यों गलत है? पानीपत के तीसरे युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने दिल्ली छोड़ने से पहले शाह आलम को सम्राट, नजीबुद्दौला को मीर बख्शी और इमामुल मुल्क को वजीर नियुक्त किया था। यह ऐसा नहीं है कि इनकार करा, ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं है। तो ये पहला सही है, ये स्टेटमेंट मतलब ऐसे सही नहीं है, तो केवल एक हो जाएगा, ए उत्तर इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्लासी के युद्ध के 50 वर्षों के अंदर ही बंगाल की असाधारण समृद्धि का गंभीर ह्रास हो गया। ये कथन है, क्या ये बिल्कुल बात सही है? तो ये बिल्कुल सही है। प्लासी का जब युद्ध हुआ, प्लासी के युद्ध के 50 वर्षों के अंदर ही बंगाल की असाधारण जो समृद्धि थी वो धीरे धीरे खत्म हो गई, उसका ह्रास हो गया। और फिर कारण इसका है कि सूती वस्त्रों के उत्पादन में, जो कि भारत में निर्यात की सबसे महत्वपूर्ण वस्तु थी उस समय, भारत के अन्य भागों में वृद्धि हुई, जबकि बंगाल में इसका ह्रास हुआ। ये भी सही है। तो कथन और कारण दोनों सही है और सही से स्पष्टीकरण कर रहा है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित करना है। किले का नाम और इसका स्थान दिया हुआ है। चलिए इसको सुमेलित करते हैं। फोर्ट सेंट डेविड ये कुडू कुडुलोर में है, तो ए का टू हो जाएगा। फोर्ट विलियम ये बंगाल में है, तो ये बी का थ्री हो जाएगा। फोर्ट सेंट जॉर्ज तो ये हो जाएगा मद्रास में, सी का फोर। और फोर्ट लुई, फोर्ट लुई पांडिचेरी में हो जाएगा, ये वन। तो two three four one, two three, sorry ये गलत हो गया, ये हो जाएगा सी वाला, two three four one, C option इसका करेक्ट हो जाएगा। याद कर लीजिए। कभी कभी अलग से प्रश्न भी पूछा जाता है, एक सिंगल देखिए। लेखक और पुस्तक, राजेंद्र प्रसाद, दिलीप मुखर्जी, ऐसे इसको सेट करना है। तो राजेंद्र प्रसाद इंडिया डिवाइडेड इनकी पुस्तक है, तो ए का हो जाएगा टू। दिलीप मुखर्जी, दिलीप मुखर्जी की पुस्तक है टेररिस्ट, बी का हो जाएगा फोर। और S N Banerjee, S N Banerjee की पुस्तक है नेशनल इन मेकिंग, तो ये सी का वन और डी का हो जाएगा Mahatma Gandhi my experiment with truth, ये तीसरा हो जाएगा। तो दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित आंदोलनों को क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये जो क्रम है उसको आपको भिड़ाना है कि कौन पहले हुआ, उसके बाद में कौन, कैसे इसको सेट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें हो जाएगा खिलाफत आंदोलन 1919 में ये हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन की अगर हम बात करें तो ये 1930 में हुआ था। असहयोग आंदोलन याद करिए कब हुआ था, 1920 में, और भारत छोड़ो तो 1942 में हुआ था। इसको क्रम आप सेट करेंगे तो दो हो जाएगा, फिर तीन हो जाएगा, फिर एक हो जाएगा, फिर चार हो जाएगा। पीसीएस 2019 में ऐसे खूब प्रश्न पूछे गए थे, तो दो तीन एक चार, सी ऑप्शन इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित कीजिए। बाघ आरक्षित क्षेत्र और राज्य दिया हुआ है। बांदीपुर कहाँ का है? ये प्रश्न बड़े सरल होते हैं। बांदीपुर है कर्नाटक में, तो ये ए का टू। मेलघाट कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में, तो महाराष्ट्र वाला बी का फोर हो जाएगा। बुक्सा पश्चिम बंगाल में वन हो जाएगा। पाकुई जो है ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में, तो ये थ्री हो जाएगा। दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अस्कोट वन्यजीव सेंचुरी किस जनपद में स्थित है? वह जनपद का नाम क्या है? तो उत्तराखंड में है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए, सारे जनपद यहाँ उत्तराखंड के ही दिए हैं। उत्तराखंड का ये पिथौरागढ़ जो पड़ता है वहां पर ये पाया जाता है, ठीक है ना, बिल्कुल बॉर्डर पे ये मिलता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय पशु कल्याण बोर्ड पर्यावरण अधिनियम 1986 के अधीन स्थापित है। पहला स्टेटमेंट सही है। ये जो पशु कल्याण बोर्ड है ये पशु क्रूरता निवारण अधिनियम है एक 1960 का, पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 का, उसके तहत स्थापित है, तो पहला गलत हो जाएगा। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एक सांविधिक निकाय है, बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय गंगा नदी द्रोणी प्राधिकरण की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं, ये भी सही है। तो दो तीन इसमें सही हो जाएगा, B option is correct option. अगला प्रश्न है, भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया? तो भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में लागू किया गया। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है? तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है। घास का मैदान कृत्रिम नहीं है, वन झील कृत्रिम नहीं है, धान का जो खेत है ये कृत्रिम है। अब झील आप कह सकते हैं कि कृत्रिम बनाई जाती है, फिलहाल यहाँ पर धान का खेत तो कृत्रिम होता ही है। कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पष्ट करती है? तो सबसे लंबी सीमा किसकी है? तो अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा है वो म्यांमार से सबसे लंबी है। म्यांमार की सीमा को वैसे कौन-कौन से राज्य स्पर्श करते हैं ये ध्यान रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये चारों दिए हुए हैं, लेकिन इसमें से सबसे लंबी सीमा आपसे अगर पूछी जाए तो यह अरुणाचल प्रदेश की हो जाएगी। भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? तो हिंदी के बाद नंबर आता है बांग्ला का। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट है। ठीक है, हिंदी सबसे ज्यादा, हिंदी के बाद में जो लोग बोलते हैं वो कौन बोलते हैं? बांग्ला भाषा को बोलते हैं। ठीक है, और मराठी, तेलुगु अगर ये देखें कि फिर अगले नंबर इन्हीं के आते हैं, तो आप ऐसे सेट कर लीजिए, इसको एक कर लीजिए हिंदी, और हिंदी के बाद आ जाएगा बांग्ला, और बांग्ला के बाद आ जाएगा मराठी। पहले ये तेलुगु हुआ करता था और मराठी के बाद में आ जाएगा तेलुगु। ये 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अकॉर्डिंग है। अब 2021 में जो जनगणना होगी, 21 के अकॉर्डिंग क्या होगा वो हम बाद में देखेंगे। फिलहाल अभी आपसे कोई पूछे क्रम से सजाने तो हिंदी, बांग्ला और फिर मराठी, मराठों के बाद में तेलुगु। ठीक है, और अगर ये जो 22 सूचीबद्ध भाषाएं हैं उसमें आपसे पूछा जाए तो संस्कृत सबसे कम बोली जाती है। यहाँ पे जनजाति और निवास स्थान दिया हुआ है, इसको सुमेलित करना है। जौनसारी मिलते हैं उत्तराखंड में, ए का थ्री हो जाएगा। संथाल आपको मिलेंगे झारखंड में, बी का वन हो जाएगा। भील आपको मध्य प्रदेश में मिलेंगे, सी का टू हो जाएगा। लेपचा सिक्किम में मिलेंगे, डी का फोर हो जाएगा। तीन एक दो चार, तीन एक दो चार, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, याद करिए इसको। टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है, ये नीलगिरी की पहाड़ियों पर निवास करती है। कहाँ पर? नीलगिरी की पहाड़ियों पर। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, नीलगिरी की पहाड़ियों पर। अगला प्रश्न, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का निकटतम रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान अगर आप जानना चाह, जाना चाहते हैं तो आपको जाना होगा रामनगर, इसका निकटतम रेलवे स्टेशन है। और ये स्थित कहाँ है? उत्तराखंड में स्थित है, यूके में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? ये 1936 में हुई थी, ठीक है। और पहले इसको हैले राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता था और भारत का पहला ये राष्ट्रीय उद्यान है। पहले ये यूपी में हुआ करता था, ठीक है, लेकिन जब उत्तराखंड अलग हो गया, कब अलग हुआ था जरा कमेंट करके बताना। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट इवेंट को सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट और सेकंड, रेलवे कोच फैक्ट्री और उनका स्थान, और यही रेलवे से संबंधित ये चीजें दी हुई हैं। रेल कोच फैक्ट्री ये हो जाएगा कपूरथला, तो कपूरथला ए का थ्री हो जाएगा। व्हील एवं एक्सल संयंत्र ये बेंगलुरु में हो जाएगा, तो बी का वन हो जाएगा। और डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये कहाँ है? वाराणसी में, तो वाराणसी कहाँ चार नंबर पे दिया है। ये जो मैं बड़ा इसको करके दिखाता हूँ इसलिए ऐसा हो जाता है। तो सी का फोर हो जाएगा और डी का हो जाएगा इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, ये पेराम्बरू में हो जाएगी। तो तीन एक चार दो, तीन एक चार दो, ऐसे ही आप सेट किया करिए। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, बिना प्रैक्टिस के आप एग्जाम पास नहीं कर पाएंगे। मतलब ये रहता है फिर ना कि हम पास होंगे कि फेल होंगे, मेंस की तैयारी भी आप रोके रहते हैं। अगर आप प्रैक्टिस करके जाते हैं तो आप झंडा गाड़ के आते हैं, आप कहते हैं कि यस मैं पास होके आऊंगा, क्योंकि मेरा स्कोर कटाप जितना जाएगा उससे पाँच दस क्वेश्चन ज़्यादा है। तो इसके लिए प्रैक्टिस करिए, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करिए और आप घर पे प्रैक्टिस करिए बैठ के। बार बार क्वेश्चन गलत होंगे, जितने क्वेश्चन आपके रूम पे गलत हो जाएंगे, घर पे गलत हो जाएंगे, वो एग्जामिनेशन हॉल में गलत नहीं होंगे। भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक उड़ीसा तट पर अवस्थित है? तो उड़ीसा तट पर जो स्थित बंदरगाह है वह है पारादीप। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, है ना। कोलकाता और विशाखापत्तनम बंदरगाहों के भार को कम करने के लिए पारादीप बंदरगाह का विकास किया गया था। ये उड़ीसा के तट पर स्थित है। अगर आपसे पूछा जाएगा किस आ, मतलब सागर में है, तो बंगाल की खाड़ी इधर होता है, अरब सागर, अरेबियन सी, और इधर है बंगाल की खाड़ी। वैसे सागर पूछा जाए तो ये हिंद महासागर इंडियन ओशियन के ही पार्ट है, लेकिन बंगाल की खाड़ी की साइड में ये पड़ेगा। बहुत छोटी छोटी ये बातें हैं। निम्नलिखित उर्वरक कारखानों में कौन सा इफ्को द्वारा संचालित नहीं होता है? तो आंवला होता है, कांडला होता है, फूलपुर होता है, सिंदरी नहीं होता है। डी इसका, ये सिंदरी जो है ये इफ्को के द्वारा नहीं संचालित होता है। सिंदरी कारखाना कहाँ पर है? सिंदरी कारखाना बताइएगा कहाँ पर है। सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित आपको करना है। ब्रजराजनगर, कैमूर, हल्दिया, फूलपुर, ये जो दिया हुआ है ये उद्योग नगर है कुछ, जहाँ पे विभिन्न प्रकार के उद्योग पाए जाते हैं। तो ब्रजराज नगर कहाँ है? ब्रजराज नगर कहाँ पर है? ये उड़ीसा में है। और यहाँ पे कौन सा कारखाना पाया जाता है? तो यह कागज का, तो ए का हो जाएगा फोर। कैमूर कैमूर है मध्य प्रदेश में और यहाँ पर सीमेंट उत्पादन होता है, बी का वन हो जाएगा। हल्दिया पश्चिम बंगाल में है और यहाँ पर क्या होता है? पेट्रो रसायन, तो पेट्रो रसायन सी का थ्री हो जाएगा। और फूलपुर उर्वरक के लिए जाना जाता है, कहाँ पर है? यूपी में, ठीक है। तो चार एक तीन दो, चार एक तीन दो, इसमें फूलपुर से सांसद पहले कौन हुआ करता था? हमारे यहाँ के जो डिप्टी सीएम है उत्तर प्रदेश के, है ना, वो हुआ करते थे मौर्य जी। और उसके बाद में वो सीट भाजपा हार गई थी और इसको भाजपा की बहुत बुरी हार माना जाता है। अगला प्रश्न, भारत के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए। भद्राचलम, चंदेरी, कांचीपुरम, करनाल, ये चार नगर दिए हैं। पारंपरिक साड़ी या वस्त्र उत्पादन के लिए कौन सा इसमें प्रसिद्ध है? देखिए कैसे कैसे, ये UPSC का प्रश्न है, मुझे बिल्कुल सटीक याद है, ये UPSC का प्रश्न हमने यहाँ पर रखा है। भद्राचलम, चंदेरी, कांचीपुरम, करनाल में से कौन से रेशमी साड़ी के लिए, पारंपरिक साड़ी, रेशमी नहीं, पारंपरिक साड़ी के लिए, पारंपरिक साड़ी के लिए कौन सा विख्यात है? तो इसमें चंदेरी साड़ी और कांचीपुरम साड़ी, ये दोनों आपने सुना है ना, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और कांचीपुरम तमिलनाडु में है, ठीक है, और चंदेरी जो है ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से ऊर्जा का कौन सा स्रोत व्यावसायिक स्रोत नहीं है? तो ऊर्जा का इसमें पेट्रोलियम तो व्यावसायिक स्रोत है ही है, परमाणु ऊर्जा है, प्राकृतिक गैस है, बायोगैस जो है ये व्यावसायिक स्रोत नहीं है। बायोगैस का लोकल तौर पर उत्पादन करके पर्सनली उपयोग में लाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बालाघाट हीरे की खानों के लिए जाना जाता है, मझगवां मैगजीन भंडारों के लिए जाना जाता है। क्या ये दोनों बातें सही हैं? पहला भी गलत है और दूसरा भी गलत है। क्यों? क्योंकि बालाघाट जो है वो किसके लिए जाना जाता है, आपको ये पता है? बालाघाट जिला मैगजीन, मैग्नीज और तांबे के लिए जाना जाता है, तो ये उल्टा लिखा हुआ है, ये उल्टा लिखा हुआ है। और जो यहाँ पर मझगवां है, है ना, मझगवां जो है, मझगवां, वैसे हीरे के लिए जो प्रश्न पूछा जाता है वो आपसे पूछा जाता है पन्ना जिले में हीरा पाया जाता है, ठीक है ना। वैसे हीरा कहाँ पाया जाता है? पन्ना जिले में पाया जाता है। और मझगवां में हीरा अगर आपसे पूछा जाएगा तो ये भी बात सही है, हीरे के भंडार मझगवां में विद्यमान है। तो ये दोनों उल्टा लिखा हुआ था, अगर ये चीजें यहाँ लिखी होती, ये चीजें यहाँ लिखी होती तो ये बातें सही हो जाती। तो ना तो एक ना तो दो सही है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हीरा पन्ना पूछा जाता है, पन्ना जिले में पाया जाता है हीरे के बारे में, और मझगवां भी कहा जाएगा तो ये बात सही है। निम्नलिखित परियोजनाओं में से कौन तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटक का संयुक्त कार्य है? तो इसमें जो तेलुगु गंगा परियोजना है ये तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक का संयुक्त कार्य है, ठीक है। कृष्णा नदी की जलापूर्ति प्राप्त करने वाली ये परियोजना है। चेन्नई नगर को वाटर सप्लाई करने के लिए इसको चलाया गया था, इसका मुख्य उद्देश्य वही था। इंदिरा गांधी नहर जल प्राप्त करती है ब्यास, चिनाब, रावी, सतलुज कहाँ से? तो ये प्राप्त करती है ब्यास से, रावी से और सतलुज से। ब्यास, रावी और सतलुज से। एक, तीन और चार, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चिनाब से नहीं प्राप्त करती है।
सागौन तथा साल कहाँ पाए जाते हैं, मतलब किस प्रकार के क्षेत्र में ये पाए जाते हैं या कैसे वन है, ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है सागौन और साल, ठीक है। और उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन भारत में वैसे देखा जाए तो सर्वाधिक बृहद क्षेत्र में पाए जाते हैं, ठीक है। और उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन दूसरा सर्वाधिक विस्तार वाला क्षेत्र है। सागौन तथा साल जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये सदाबहार वन है, ये आपसे पूछे जाते हैं, अक्सर पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न, सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह एस्ट्रॉयड छोटे खगोलीय पिंड हैं, जिन ग्रहों के मध्य ये पाए जाते हैं वे ग्रह कौन से हैं? तो ये क्षुद्र ग्रह किसमें पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच में। बेसिक प्रश्न है, ज्योग्राफी का पहला चैप्टर आप यही पढ़ते हैं जब विश्व भूगोल पढ़ते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, ग्रहों के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? ये प्रकाशहीन होते हैं किंतु चमकते नहीं है, ऐसा है क्या? ये प्रकाशमान होते हुए भी चमकते हैं, अप्रकाशमान होते हुए भी चमकते हैं। प्रकाशमान होते हुए चमकते हैं, ये भी बात गलत है, है ना। ये अप्रकाशमान होते हैं और चमकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, यही सही है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अप्रकाशमान होते हैं लेकिन चमकते हैं। दूसरे जो ये दूसरे की ऊर्जा का उपयोग करते हैं, सीधी सी बात है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी, मृतक घाटी आप जानते हैं क्या होती है? मृतक घाटी जो है एक स्थल रूप होता है। विवर्तनिक जब हलचल होती है तो उनके परिणाम स्वरूप ये बनता है, भ्रंशन होता है तो भ्रंशन के परिणाम स्वरूप ये निर्मित हो जाता है। और सामान्यतः अगर आप देखेंगे तो पर्वत श्रेणी और जो उच्च भूमि है उन्हीं के बीच में ये स्थित होता है, ठीक है। अक्सर इसमें झीलें बन जाती हैं। तो संयुक्त राज्य अमेरिका का जो मृतक घाटी है वो किसका उदाहरण है? ठीक है, तो यह है रिफ्ट घाटी। किसका उदाहरण है? रिफ्ट घाटी का। तो रिफ्ट घाटी का उदाहरण है, इसी तरीके का ये होता है। मैं रिफ्ट घाटी के बारे में ही आपको बता रहा था। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट एंड सेकंड सुमेलित करना है। पर्वत शिखर है और महाद्वीप है, किस महाद्वीप में पाए जाते हैं? चलिए शुरू करते हैं। कोसिस्को, कोसिस्को कहाँ पाया जाता है? कोसिस्को पाया जाता है कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। तो ए का हो जाएगा थ्री। मैकिनले, माउंट मैकिनले का नाम सुना है ना, तो मैकिनले पाया जाता है उत्तरी अमेरिका का, फोर we, उत्तर अमेरिका, उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है। अल्ब्रुस, अल्ब्रुस पाया जाता है यूरोप में। इतनी तबाही इस समय चल रही है कोरोना के कारण, इटली तो पूरा तबाह हो गया। आप लोग बहुत बच के रहिए, कोरोना बहुत गंभीर है, इसकी गंभीरता भी लोग नहीं समझ रहे हैं, लेकिन ये बहुत ऐसी त्रासदी है, बहुत ही गंभीर मामला है। और आप जो भी कहें इसके बारे में, बस सतर्क रहिए, घर से बाहर न निकलिए, घर में बैठ के अपने कामकाज करिए, घर वालों के साथ समय व्यतीत करिए। जो आपको करना है वो घर में बैठ के करिए, बाहर मत निकलिए, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। इतनी भयावह स्थिति मैंने तो अभी तक नहीं देखी थी। किलिमंजारो ये अफ्रीका, तो तीन चार एक दो, ठीक है, तीन चार एक दो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए।
मतलब ऐसी स्थितियाँ आ जाती हैं, बताइए, एक ऐसा वायरस जो आप देख भी नहीं सकते, सूक्ष्मदर्शी से आप देखेंगे और वो तबाह किए हुए पूरे विश्व को, और हम दुनिया भर का रक्षा भंडार बनाए रखे हैं, कुछ कर नहीं सकते। निम्नलिखित में से कौन महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है, बताइए। तो क्षेत्रफल अगर देखा जाए तो इसमें एशिया तो दिया नहीं है, एशिया के बाद में सेकंड स्थान पर आता है अफ्रीका, तो यहाँ पर अफ्रीका हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि सात जो महाद्वीप हैं उनमें एशिया क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। इसका क्षेत्रफल जो है वो चौवालीस करोड़ कितना पाया जाता है, इकाई ढाई सैकड़ा, ऐसे कैसे लिखेंगे, मुझे ध्यान नहीं है, मतलब ऐसे याद नहीं आ रहा है। और अफ्रीका सेकंड पे आता है, फिर उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिणी अमेरिका, और फिर अंटार्कटिका आता है, फिर यूरोप आता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया उसके बाद में सबसे लास्ट में आएगा। सबसे छोटा महाद्वीप अगर आपसे पूछा जाए तो ऑस्ट्रेलिया है। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित करना है, ज्वालामुखी है और देश दिया हुआ है, तो इसमें जो सबनकाया है ये पेरू, तो ए का टू हो जाएगा। माउंट एटना ये इटली, तो बी का वन हो जाएगा। कोलिमा ये मैक्सिको, मैक्सिको कहाँ दिया है, सी का फोर। और जो मेरापी है, मेरापी इंडोनेशिया, तो वैसे भी थ्री ही बचा है, तो two one four three, two one four three, C option इसका करेक्ट हो जाएगा। आप लोग अगर इसको टेस्ट के रूप में देख रहे हैं तो पास करके वीडियो सही से पढ़ के उत्तर दिया कीजिए। अगला प्रश्न है, तिथि निर्धारक रेखा पर ग्रीनविच से 12 घंटे का अंतर है। तिथि निर्धारक रेखा 180 डिग्री देशांतर पर स्थित है, क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। तिथि निर्धारक रेखा 180 डिग्री देशांतर पर स्थित रेखा है और इसमें ग्रीनविच शून्य डिग्री देशांतर पर स्थित रेखा है। इसी कारण से 180 से आप जब 15 को 15 से डिवाइड करेंगे 180 को, 180 को आप 15 से डिवाइड करिए तो ये कितना चला जाएगा, 12 घंटे, क्योंकि 15 जो डिग्री होती है वो एक घंटे के बराबर होती है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से ये आपको मिल जाएगा 12 घंटे का अंतर। तो ये दोनों बातें सही हैं और सही व्याख्या भी है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि दो स्थानों की स्थिति में 90 डिग्री देशांतर का अंतर है तब दोनों स्थानों के बीच समयांतर कितना होगा? तो आप जान सकते हैं, 90 को 15 से डिवाइड कर दीजिए, कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा, यही 6 घंटे हो जाएगा। इतना तो आपको पता ही है, 6 घंटे ये हो जाएगा, ठीक है।
एक डिग्री देशांतर पर चार मिनट का अंतर होता है, तो यहाँ पर नब्बे डिग्री है, तो आप ऐसे देख सकते हैं कि कितना हो जाएगा। एक डिग्री देशांतर पर चार मिनट का, तो नब्बे डिग्री देशांतर पर तीन सौ साठ। वैसे जैसे भी आप कर लीजिए, अपना फार्मूला इसमें आप लगा लीजिए। निम्नलिखित में से मैंने तो आपको साठ ट्रिक बता दी, निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है, यहाँ आपको बताना है। तो यह है पैटागोनिया मरुस्थल। पैटागोनिया मरुस्थल एक शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है और ये तीस डिग्री से साठ डिग्री अक्षांश के मध्य पाया जाता है। ऐसे ही गोबी और लद्दाख मरुस्थल भी ऐसे ही है। अगर आपसे कहा जाए गोबी कैसा है तो वो भी ऐसे ही है। आपसे कहा जाए लद्दाख मरुस्थल कैसा है तो लद्दाख वाला भी ऐसे ही है, ध्यान रखिएगा। वायुमंडल अधिकांश उष्मा परोक्ष रूप से सूर्य से तथा प्रत्यक्ष रूप से पृथ्वी के धरातल से प्राप्त करती है। बात सही है, बिल्कुल सही है। पृथ्वी के धरातल पर सौर लघु तरंगें पार्थिविक ऊर्जा की तरंगों में परिणत हो जाती हैं, ये भी बात सही है। तो पहले आती हैं लघु तरंगें सौर की, फिर पार्थिव जो तरंगें होती हैं वो दीर्घ तरंगें होती हैं, उसमें परिवर्तित हो जाती हैं। तो ये दोनों सही है, व्याख्या भी कर रहा है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, जब कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो उसका प्रभाव क्या होता है? तो उसका ये प्रभाव होता है, अगर अवमूल्यन कर देगा, उसकी जो मुद्रा है वो अवमूल्यित हो गई तो आयात महँगे हो जाएँगे और निर्यात सस्ते हो जाएँगे। ठीक है, क्योंकि अगर मान लीजिए कि पहले था, जैसे डॉलर का एग्जांपल ले लेते हैं, एक डॉलर में पहले था साठ रुपये, अब साठ रुपये की कोई चीज़ खरीदने के लिए विदेशी को एक डॉलर देने पड़ते थे। अब एक डॉलर का मूल्य, मुद्रा अवमूल्यित हुई भारत की और ये हो गया पचपन रुपये, ठीक है, अब उसको एक डॉलर से कम देने पड़ेंगे, समझ रहे हैं। तो अब यहाँ पर क्या होगा, सही से इसको देखिएगा। अब हमको जो निर्यात हम कर रहे हैं तो निर्यात क्या हो जाएँगे, वो सस्ते हो जाएँगे। कैसे सस्ते हो जाएँगे? क्योंकि अब अमेरिका वाले को या जो भी डॉलर में खरीदेगा, मान लो अमेरिका का उदाहरण ले लेते हैं, तो उसको कम पैसे देने पड़ेंगे, लेकिन आयात महँगे हो जाएँगे। अब इसका उल्टा जाइए, पहले हम पचपन रुपये देते थे, साठ रुपये देते थे, तो हमको क्या होता था, सॉरी ये पैंसठ रुपये हो जाएगा, इसको पांच बढ़ाना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये अवमूल्यित करने का मतलब यह होता है कि रुपये रुपये ज्यादा देने पड़ेंगे, ऐसा करना है। अवमूल्यित करने का मतलब कम कर देंगे तब तो आपकी मुद्रा मजबूत हो जाएगी। तो पहले हमको साठ रुपये देने पड़ते थे और अब हमको क्या करना है, पैंसठ रुपये उसके जगह पे देना पड़ेगा। तो एक डॉलर में अब पैंसठ रुपये हो गए, पहले साठ रुपये थे। अवमूल्यित करने का मतलब यह है कि मुद्रा एक डॉलर में अगर पहले साठ रुपये थे, अब एक डॉलर में पैंसठ रुपये हो गए, पांच रुपये ये अवमूल्यन हो गया एक डॉलर के प्रति। तो अब आयात महँगा हो जाएगा, एक डॉलर में जो आता था पहले साठ रुपये में, अब एक डॉलर के लिए हमको पैंसठ रुपये देने पड़ेंगे। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कुल रेशम के उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कर्नाटक है। क्या ये बात सही है? सही है, कुल रेशम यही होता है। भारत में शीर्ष मूँगा रेशम उत्पादक राज्य मेघालय है, तो मेघालय नहीं है, असम है। असम और बोडोलैंड का जो एरिया है वो है, तो दूसरा गलत हो जाएगा, केवल एक सही हो जाएगा। A option is correct option. अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 का केंद्रीय विषय स्वास्थ्य जीवन का सृजन चिकित्सा में नवाचार का भविष्य है। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 का केंद्रीय विषय यह है। और दूसरा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया है कि इस सूचकांक में सिंगापुर शीर्ष स्थान पर है। क्या ये बात सही है? सिंगापुर शीर्ष स्थान पर है। वैसे सिंगापुर की जो ये चीजें हैं वो सही तो है ही है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो सिंगापुर शीर्ष स्थान पर हो सकता है। आप सोच लीजिए, सही से सोचिए। देखिए, जब भी प्रश्न आपके सामने आए तो आपको करना क्या है, उसको कई एंगल से सोच के देखना है कि क्या ये बात वास्तव में सही हो सकती है। और भारत इस सूचकांक में एक सौ उनतीस देशों की सूची में 45वें स्थान पर है। अब आप बताइए कि ये, अब यहाँ पे देखिए, ये तीसरे स्टेटमेंट तो फैक्ट आ गया, फैक्ट आपको याद होगा तभी हो पाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए, ये जो है ये भी पढ़ने की चीज, अगर आप एक बार पढ़ लेंगे तो आपको याद रहेगा कि इसका थीम क्या है, विषय क्या है। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट आप, हो सकता है कि आपको याद ना हो, लेकिन आप कर सकते हैं। उसका तरीका यही होता है कि क्या वास्तव में सिंगापुर शीर्ष स्थान पे है। तो आप जब ध्यान करेंगे तो सिंगापुर नहीं है, ये थोड़ा सा आप जब उधर जाएँगे स्विट्जरलैंड वाले एरियाज में, यूरोपीय कंट्रीज में जाएँगे, तो वो देश अक्सर इसमें रहते हैं। तो दूसरा गलत हो गया और ये तीसरा भी गलत है, क्योंकि भारत की स्थिति जो है ये बावनवें स्थान पर है। बस मैं आपको ये सिखा रहा था कि कैसे सोचा जाता है। तो दूसरा तीसरा गलत हो जाएगा, केवल एक सही हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। कौन सा देश प्राकृतिक रबर के उत्पादन में शीर्ष पर है? तो प्राकृतिक रबर के उत्पादन में है थाईलैंड शीर्ष स्थान पर। थाईलैंड के बाद में आता है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के बाद में आता है वियतनाम, और वियतनाम के बाद में आता है भारत। तो इसका जो फार्मूला है वो क्या है? टीवी। क्या फार्मूला है? टीवी। अगला प्रश्न, अगला जो प्रश्न है, वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यह नीति आयोग का एक अंग है, क्या ये बात सही है? तो ये नीति आयोग का अंग नहीं है, ये गलत है। और इस संघ का वित्त मंत्री इसका प्रमुख होता है, ये बात बिल्कुल सही है। यह अर्थव्यवस्था के समष्टि सविवेक पर्यवेक्षण का अन्वीक्षण या मॉनिटरिंग करता है, ये भी बात सही है। तो दूसरा तीसरा इसमें सही हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। भारत सरकार द्वारा वित्तीय क्षेत्र के विकास को बढ़ावा देने और अंतर नियामकीय समन्वय को बढ़ाने तथा वित्तीय स्थिरता बनाए रखने की प्रणाली को सुदृढ़ करने के लिए 2010 में इसको शुरू किया गया था। और जबकि वित्त आयोग कब आया, नीति आयोग कब आया है? ये जनवरी 2015 में आया है, तो तब ये था ही नहीं। केंद्रीय वित्त मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं और जो वित्तीय नियामक है, आरबीआई है, सेबी है, आईआरडीए है, ये सब वित्तीय नियामक है ना, एफएमसी है, पीएफआरडीए है, तो ये सब जो वित्तीय नियामक हैं, ये इसके जो प्रमुख होते हैं वो, और वित्त सचिव, आर्थिक मामलों के सचिव, ये सब इसके क्या होते हैं, सदस्य होते हैं, सलाहकारी सदस्य होते हैं, सलाह देते हैं इसमें। निम्नलिखित समितियों में से किसने वित्तीय क्षेत्र के सुधारों के बारे में विचार के सुझाव दिए थे? तो ये थी नरसिंहम समिति। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न, उपभोक्ता सहकारी भंडार स्थापित किए जाते हैं। तो उपभोक्ता सहकारी भंडार सदस्यों के द्वारा स्थापित किए जाते हैं, उसके सदस्य होते हैं, उसी के द्वारा इसको किया जाता है, इनका पंजीकरण होता है, सहकारी समितियों के निबंधक के द्वारा इसका पंजीकरण किया जाता है, है ना। एक बार पूछा गया था कितने सदस्य इसमें होते हैं, ऐसा भी प्रश्न एक बार पूछा गया था। अगला प्रश्न है, भारत में गैर बैंकिंग कंपनियों एनबीएफसीज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये सरकार द्वारा जारी प्रतिभूतियों के अधिग्रहण में भाग नहीं ले सकते, तो ये गलत है, भाग ले सकते हैं। और ये बचत खाते की तरह मांग निक्षेप स्वीकार नहीं कर सकते, तो ये सही है। तो ये क्या है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां यानी एनबीएफसी जो हैं, ये बचत खाते की तरह मांग निक्षेप स्वीकार नहीं कर सकती हैं और ये सरकार द्वारा जो प्रतिभूतियां जारी की जाती हैं उसके अधिग्रहण में भाग ले सकती हैं। ध्यान रखिएगा। भारत का औद्योगिक वित्त निगम किस रूप में कार्य करता है? तो भारत का जो औद्योगिक वित्त निगम है एक विकास बैंक के रूप में कार्य करता है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। निम्न को उसके कालक्रमानुसार क्रमबद्ध कीजिए। यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी भी आपसे पूछा जा सकता है। प्रथम पंचवर्षीय योजना संसद को दी गई, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया। तो इसका सन अगर आपको पता होगा तो आप कर लेंगे। तो पहला जो है ये है उन्नीस सौ इक्यावन की घटना। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम पंचवर्षीय योजना संसद को दी गई थी और राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था उन्नीस सौ बावन में, ये भी ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ बावन। और अगला जो है यह है स्वतंत्र भारत में पहली बार मुद्रा का अवमूल्यन कब किया गया था? तो स्वतंत्र मुद्रा भारत में किया गया था उन्नीस सौ उनचास में ही अवमूल्यन कर दिया गया था। वही अवमूल्यन, अवमूल्यन का मतलब मैं फिर से समझा रहा हूँ। मान लीजिए कि एक डॉलर में पहले साठ रुपये होते थे, अब मुद्रा का अवमूल्यन होगा तो एक डॉलर में साठ से ऊपर रुपये हो जाएंगे, पैंसठ हो गए मान लीजिए, तो ये अवमूल्यन हो गया, यानी कि एक डॉलर के बदले हमको ज़्यादा मुद्रा देनी पड़ रही है। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा, भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य कब बना था? तो ये उन्नीस सौ पैंतालीस में जब यह स्थापित हुआ था तो संस्थापक सदस्यों में से एक है। तो सबसे पहली घटना हो जाएगी चौथी, चौथी के बाद में दूसरी घटना हो जाएगी तीसरी, तीसरी के बाद में पहली और पहली के बाद दूसरी, तो चार तीन एक दो, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आपातकाल लगाया गया?
नए चुनाव हुए और जनता पार्टी चुनी गई। तो ये पांचवी पंचवर्षीय योजना उस समय चल रही थी। उन्नीस सौ बहत्तर की ये बात है। उन्नीस सौ बहत्तर में पांचवी पंचवर्षीय योजना जो तैयार की गई थी और सी सुब्रमण्यम, मतलब ये लोग जो भी था इसमें वो सब छोड़िए, जो उन्नीस सौ बहत्तर में तैयार की गई, उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी के बीच में इसको होना था और 25 जून 1975 से 21 मार्च 1970 तक फिर आपातकाल लग गया था। तो 75 से 77, 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 तक। इस समय भी स्थितियाँ बहुत खराब हैं कोरोना के कारण। मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि आप जितना ही कम बाहर निकलें, अच्छे से घर में रहें, स्वस्थ रहें, भोजन करें अच्छे से और अपना काम करते रहें जो घर से आप कर सकते हैं। अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो वर्क फ्रॉम होम करिए। अपनी भी पूरी ऑफिस इसमें वर्क फ्रॉम होम से ही चल रही है और कोई भी स्टाफ नहीं यहाँ पर आ रहा है, क्योंकि ऐसी स्थितियाँ हैं कि जान से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। तो अच्छे से करिए, इमरजेंसी की स्थिति आ ही गई है बिल्कुल, ऐसा समझिए। अप्रैल उन्नीस सौ बानवे मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे, मतलब अप्रैल उन्नीस सौ बानवे से मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे के दौरान भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही थी? पंचवर्षीय योजना, हाँ एक चीज़ मैंने देखा है, कमीशन का भी एक पैटर्न रहता है कि जिस टॉपिक से प्रश्न उठाते हैं दो तीन प्रश्न उठा लेते हैं। तो इस टेस्ट पेपर में मैंने ये कोशिश की है कि ऐसा आपको दिखाया जाए, एक एक टॉपिक से कई प्रश्न लेके। तो ये आठवीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी बानवे से सत्तानवे के दौरान। पंचवर्षीय योजनाओं से अक्सर प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न, अगला जो प्रश्न है वो है सुमेलित करने का। इसमें वाट ये शक्ति की इकाई होती है तो ए का फोर हो जाएगा। जो नॉट है ये समुद्री जहाज की गति नापी जाती है, बी के थ्री हो जाएगा। नॉटिकल मील जो होती है ये नौसंचालन के लिए प्रयुक्त है, और कैलोरी उष्मा तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध भारतीय भौतिक, ये भौतिक लिखा हुआ है, ये माँ हो गया है, भौतिक लिखा है। डॉक्टर सी वी रमन को उनके कार्य पर नोबल का प्रदान किया गया था, तो ये नोबल 1930 में उनको दिया गया था, है ना। हरविंद हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया था चिकित्सा के क्षेत्र में, लेकिन सी वी रमन को 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में दिया गया था। और फिर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को दिया गया था नोबल उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी के क्षेत्र में। और जगदीश चंद्र बोस को क्या है, नोबेल पुरस्कार दिया गया था? नहीं दिया गया था, है ना। जगदीश चंद्र बोस को नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया था। कई बार कंफ्यूजन ऐसा होता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये फरवरी 28, यानी कि 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और ये सी वी रमन ने रमन प्रभाव की खोज की थी ना, तो उन्हीं के जन्म आविष्कार की, उनके आविष्कार की तिथि है ये 28 फरवरी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। वन मिनट, अगला प्रश्न है, एक्चुअली मैं ये जो भी क्लास आपके लिए रिकॉर्ड करता हूँ, अगर ये डेढ़ घंटे दो घंटे की क्लास भी होती है तो मैं सिंगल टेक में करता हूँ, ठीक है, तो आप लोग भी एक बार में ही इसको पढ़ डाला करिए। अगला प्रश्न है तिरासी नंबर प्रश्न, रेडियम पेंसिलिन एक्सरे चेचक बताना है कि खोज किसने की थी। तो रेडियम की खोज किसने की थी? मैडम क्यूरी ने, ए का टू हो जाएगा। पेंसिलिन की फ्लेमिंग ने की थी। एक्सरे की खोज किसने किया था? तो ये हो जाएगा डब्ल्यू के रोएंटजन, ठीक है। आविष्कार और आविष्कारक अक्सर पूछे जाते हैं। चेचक एडवर्ड जेनर, तो ये थ्री, तो टू वन फोर थ्री। ये क्वेश्चन शायद रिपीट हुआ है पिछले उससे, कभी-कभी ऐसा हो जाता है, ठीक है। ऐसा इसलिए हो जाता है कि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगता है, तो जो भी पेपर सेट कर रहा है, हमारे जो टीम के मेंबर हैं उनको लगता है कि अरे ये भी प्रश्न, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, फिर से रख दो इसको, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। कोई नुकसान आपका नहीं है, दो चार क्वेश्चन अगर रिपीट होते हैं तैयार हो जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय नौसेना की पनडुब्बी है? आपको इसमें बताना है, नौसेना की पनडुब्बी है, तो यह है आईएनएस सिंधु रक्षक, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न कथन कारण का प्रश्न है, एक हवाई जहाज के पंख की ऊपरी सतह उन्नतोदर बनाई जाती है और निचली सतह नतोदर बनाई जाती है। दूसरा है कारण इसका, तो पहला तो ये सही है, ऐसी बनाई जाती है। न तो फिर है शीर्ष भाग यानी टॉप पर वायु प्रवाह की द्रुत गति कम होती है, इसलिए अधो भाग में शीर्ष के दबाव कम रहता है, तो ऐसा नहीं है, दूसरा गलत है कथन, कारण जो गलत है कथन सही है, तो सी हो जाएगा, ए सही है लेकिन आर गलत है। तो यहाँ पर सी पे नहीं देखिए डी पर सेट है। कई बार मैं आपसे बताता हूँ कि देख लीजिए कहाँ पर सेट है, कभी-कभी इसका क्रम चेंज कर दिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए ए सही और आर गलत, डी पर सेट था, देख के उत्तर दीजिएगा। त्रिवेंद्रम की अवस्थिति विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र मुख्यतः संबंधित है। जो त्रिवेंद्रम में अवस्थित है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, वो किससे संबंधित है? तो इसमें रॉकेट छोड़ने के लिए प्रणोदकों के अनुसंधान से संबंधित है और उपग्रह प्रक्षेपण वाहनों के विकास से संबंधित है। पहला और चौथा यहाँ पर सही है। त्रिवेंद्रम में जो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र है, तो ये कहाँ पर स्थित है? त्रिवेंद्रम में। ये भी प्रश्न आपका एक तैयार हो गया। वहां से रॉकेट छोड़ने के लिए जो प्रणोदक होते हैं उन पर अनुसंधान होता है और उपग्रह प्रक्षेपण वाहनों के विकास से संबंधित है ये, वहां पर ये कार्य किए जाते हैं। इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है, जो कहाँ पर अवस्थित है? तो ये हासन स्थित है कहाँ पर? कर्नाटक में। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ग्रेफाइट को मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है। बी ऑप्शन सही है। पारंपरिक परंपरागत जो नाभिकीय रिएक्टर है उसमें मंदक के रूप में ग्रेफाइट या भारी जल को भी प्रयोग किया जाता है। अगर यहाँ पर भारी जल दिया होता तो भारी जल भी सही हो जाता, तो ग्रेफाइट या भारी जल को इसमें मंदक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक रेडियो एक्टिव नहीं है? तो इसमें जो जर्कोनियम है ये रेडियो एक्टिव नहीं है, बाकी एस्टेटाइन, फ्रांसियम और ट्रिटियम रेडियो एक्टिव है। जर्केनियम जिसका परमाणु क्रमांक क्या है, 40 है, ये रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। प्रायः ऐसे तत्व जिनका परमाणु क्रमांक 80 से अधिक होता है, 80 से ज्यादा होता है, वो रेडियो एक्टिव होते हैं। अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने रॉयल सोसाइटी के समक्ष कहा था कि मनुष्य को नाभिकीय शक्ति कभी नहीं उपलब्ध होगी। क्या ये बात सही है? तो ये बात सही है। फिर दूसरा कारण भी दिया है, उसे ये विश्वास था कि आइंस्टीन का नियम फेल हो जाएगा और मात्रा ऊर्जा में परिवर्तित नहीं होगी, तो इसी कारण से उसने ये कहा था, लेकिन ऐसा कहाँ पर सही हो पाया। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, इसीलिए ऐसा उसने कहा था। किसी अर्धचालक को गर्म करने से उसका प्रतिरोध क्या होता है? उसका प्रतिरोध घट जाता है। क्या होता है? घट जाता है अगर अर्धचालक को आप गर्म करेंगे। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिनकी विद्युत चालकता चालक तथा अचालक के बीच में होती है, उन्हीं को अर्धचालक कहते हैं। अर्धचालकों के नाम आपको पता होने चाहिए, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, सिलेनियम है। ताप बढ़ाने पर जो चालक है, चालक पदार्थों का प्रतिरोध बढ़ता है, लेकिन जो अर्धचालक होते हैं उनका प्रतिरोध घटता है, ध्यान रखिएगा। अगर केवल चालक कहा जाए तो उनका प्रतिरोध बढ़ेगा अगर ताप बढ़ाएंगे, लेकिन अर्धचालक का घटेगा। निम्नलिखित में से कौन सी धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है? तो कौन सी धातु है? तो ये जर्मेनियम है, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन कौन सा है? तो ये रसायन है सोडियम बेंजोएट। इसमें कुछ समझाना नहीं है, आपको पता है। भौतिक परिवर्तन का उदाहरण आपको बताना है, तो पानी में चीनी का घुलना भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। एनसीईआरटी अगर सही से आप पढ़ेंगे तो ये सारी चीजें आपकी सही हो जाएंगी। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा मूल तत्व है? तो इसमें देखिए जो हीरा है ये मूल तत्व है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। रासायनिक रूप से कार्बन का शुद्ध रूप होता है, क्रिस्टलीय अपरूप है ना, ये इसलिए मूल तत्व माना जाता है। और रेत मुख्यतः सिलिकॉन एवं ऑक्सीजन, संगमरमर, कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन और शक्कर मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड एवं ऑक्सीजन का मिश्रण होती है। तो इस तरीके से ये सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य है? तो यह है नाइक्रोम। ठीक है, कौन है? नाइक्रोम। अगला प्रश्न, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग प्रतित्व स्थापन तथा बलात्कार वादों में अपराधियों की पहचान हेतु एक महत्वपूर्ण परीक्षण बन गया। ये बात सही है, बिल्कुल सही है।
और दूसरा है कि डीएनए परीक्षण हेतु बाल, सूखे रक्त, वीर के सूक्ष्म नमूने पर्याप्त होते हैं। तो ये भी बात सही है, दोनों के दोनों सही है और व्याख्या भी कर रहा है, स्पष्टीकरण भी कर रहा है। कुछ भी इसमें से आपको मिल जाए उससे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हो जाएगी और उससे पता चल जाएगा कौन किसका बेटा है, क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा पहला सफल क्लोन जंतु है? तो पहला सफल क्लोन जंतु ये भेड़ है, ये ऑप्शन इसका करेक्ट है। मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था इंसुलिन का आविष्कार एफ जी बैंटिंग ने। जितने भी डायबिटिक लोग हैं उनको इनको धन्यवाद देना चाहिए। 1923 में इन्होंने ये कारनामा कर दिया था। बैंटिंग और एक थे वेस्ट, इन्होंने मैक्लियोड नामक वैज्ञानिक की सहायता से आ, उन्होंने मतलब बैंटिंग तथा वेस्ट ने मैक्लियोड नामक वैज्ञानिक की सहायता से इंसुलिन नामक हार्मोन का सक्रिय जो वो है तत्व वो तैयार किया था। और बैंटिंग और मैक्लियोड को फिर 1923 में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। ठीक है, इंसुलिन होता क्या है? हार्मोन का, इंसुलिन हार्मोन जो होता है ये रुधिर में ग्लूकोज के नियमन से संबंधित होता है। अगर ग्लूकोज का नियमन गड़बड़ाएगा तो इंसान को दिक्कत होगी। सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित कीजिए। व्याधि और कारण, क्या व्याधि है और उसका क्या कारण है? तो ये पहला है मैरेमस, ये दीर्घकालीन उपवास के कारण होता है। दूसरा है क्वासियोरकर, ये प्रोटीन अल्पता के कारण, ये भी सही है। तीसरा है टीबी, ये जीवाणु संक्रमण के कारण होता है। और हेपेटाइटिस बी, ये विषाणु संक्रमण के कारण होता है। तो इसमें सब तो सही है, एक दो तीन चार, ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। हीमोफीलिया एक आनुवंशिक विकार है जो उत्पन्न करता है, क्या करता है? हीमोफीलिया के कारण क्या हो जाता है? रक्त का स्कंदन नहीं होता है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट सेकंड को आपको सुमेलित करना है। प्लेग, एड्स, गंजापन, मलेरिया। अब आगे से कोरोना भी पूछा जाएगा, अगर सब लोग बच गए और सही से रहा सब कुछ तो कोरोना भी इसमें आ जाएगा। तो प्लेग, ये प्लेग का संबंध है जीवाणु से, तो ए का हो जाएगा फोर। और एड्स विषाणु है, वी का थ्री, गंजापन कवक के कारण होता है, सी का टू, और मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है, तो डी का वन, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। टिटनेस नामक रोग निम्न नाम से भी जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है? लॉकजा भी कहते हैं इसको, धनुष कंटार भी कहते हैं, धनुष टंकार, कंटार नहीं, धनुष टंकार, धनुष टंकार के नाम से भी ये जाना जाता है, ये आधा सा है, धनुष टंकार, लॉकजा, है ना। और ये होता कैसे है? क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी नामक जीवाणु होता है, उसी के कारण से ये होता है, संक्रामक रोग है। वह पौधे जिन्हें सामान्य तौर पर पेट्रोकार्प्स के रूप में जाना जाता है, वो धनी होते हैं किसमें? तो इसमें हाइड्रोकार्बन्स और लिपिड्स ये पाया जाता है, दो और चार। तो इसका उत्तर हो जाएगा बी। जो पेट्रोकार्प्स होते हैं वो हाइड्रोकार्बन्स और लिपिड्स में धनी होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय उन्नत अनुसंधान केंद्र, अंतर्राष्ट्रीय उन्नत अनुसंधान केंद्र जो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन संचालित है, ये कहाँ पर है? ये डी ऑप्शन सही है, ठीक है, हैदराबाद। अक्सर आपसे पूछा जाता है ये इंटरनेशनल एडवांस रिसर्च सेंटर, या आपसे पल्स रिसर्च इंस्टीट्यूट, या आपसे ऐसे ही राइस वाला पूछ लिया जाता है, पैडी वाला, ऐसे ही टोमेटो पटेटो, ये सारे पूछे जाते हैं। मतलब ये जो भी हैं, आलू अनुसंधान केंद्र जो भी जहाँ पे है, डेयरी अनुसंधान केंद्र, तो ये पूरी लिस्ट आप तैयार रखिए। केंद्र सरकार द्वारा किस रोग अधिनियम को कोरोना वायरस की रोकथाम हेतु लागू किया गया? तो महामारी रोग अधिनियम अठारह सत्तानवे है, उसी को लागू किया गया है। कोविड नाइन्टीन बहुत ही खतरनाक है, आप लोग इससे बहुत ही बचे रहिए, कोशिश करिए कि बाहर न निकलिए। बांग्लादेश का नवीन राष्ट्रीय नारा जो बांग्लादेश उच्च न्यायालय द्वारा घोषित किया गया वो क्या है? तो जय बांग्लादेश पूछा जा सकता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और वहाँ के उच्च न्यायालय द्वारा ये घोषित किया गया है। और ये 1971 में जब पाकिस्तान से बांग्लादेश की स्वतंत्रता हुई थी, उस समय का यह प्रमुख नारा था जय Bangladesh. National institute of virology जो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के अधीन संचालित है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। वहाँ की स्थिति भी कोरोना के कारण बहुत खराब हो गई है। डी ऑप्शन इसका सही है। अगला प्रश्न, कौन सा देश हिंद महासागर आयोग का सदस्य राष्ट्र नहीं है? तो हिंद महासागर आयोग में भारत नहीं है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। एक अंतर सरकारी संगठन है ये, जिसमें दक्षिण पश्चिमी हिंद महासागर क्षेत्र से जो बेहतर सागरीय अभिशासन है उसकी दिशा में कार्य करने के लिए इसको बनाया गया है। और वर्तमान में हिंद महासागर आयोग में कोमोरोस है, मेडागास्कर है और मॉरिशस है, रियूनियन है। रियूनियन फ्रांस के नियंत्रण में आता है, सेशल्स है, ये सब शामिल है, भारत इसमें नहीं है। जल संरक्षण हेतु जलमृत योजना किस राज्य के द्वारा प्रारंभ की गई है? तो ये कर्नाटक के द्वारा प्रारंभ की गई है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। उत्तर प्रदेश में टिक कीजिएगा, पूछा जाएगा कभी तो। अगला प्रश्न, तेजस एक्सप्रेस जो भारत की प्रथम श्रेणी हाई स्पीड एसी ट्रेन है को मदुरई और किस स्टेशन के बीच में चलाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मदुरई और चेन्नई के बीच में इसको चलाया गया है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व की स्थापना किस सन में की गई थी? तो ये 1986 में स्थापित हुआ था, चर्चा में रहा है इसलिए इंपॉर्टेंट है।
और बायोस्फीयर रिजर्व है पश्चिमी घाटों और दक्षिण भारत की नीलगिरी जो पहाड़ी है उनकी सीमाओं पर ये स्थित है। 2012 में इसको यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था। चर्चा में बहुत है। वह राज्य सरकार जिसके द्वारा आवारा पशुओं को रखने वाले किसानों को प्रोत्साहन राशि उपलब्ध कराई जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी इसका उत्तर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी ने, योगी आदित्यनाथ जी ने यह घोषणा की है। लोकसभा द्वारा पारित केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय विधेयक का संबंध किस संस्थान से है? तो इसमें तीनों संस्थान, राष्ट्रीय संस्कृत विद्यालय तिरुपति, विद्यापीठ तिरुपति, राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान भोपाल और लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ नई दिल्ली, ये सब इससे संबंधित हैं। इन सभी को डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। ख्वाजा मैनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी यूनिवर्सिटी की स्थापना कब की गई थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये स्थापना की गई थी 2010 में। ये चर्चा में क्यों है? यूपी के किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो विश्वविद्यालय है इसका नाम अभी बदल दिया गया है। इसका ये उर्दू फारसी, अरबी फारसी उर्दू विश्वविद्यालय की जगह इसका नाम भाषा विश्वविद्यालय कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? भाषा विश्वविद्यालय। हाल में किस देश के द्वारा एशियाई शेर संरक्षण परियोजना प्रारंभ की गई है? तो ये भारत के द्वारा प्रारंभ की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एशियाटिक लायन जो है इसकी आबादी को बढ़ाने के लिए और इसके लिए प्रोग्राम चलाए गए हैं कि ये विलुप्त ना होने पाए। राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 के लागू होने के साथ देश में जलमार्गों की संख्या कितनी है? तो ये जलमार्ग है 111। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का विजेता कौन है? तो राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का विजेता है आदित्य मेहता। और इंपॉर्टेंट ये है, ये करंट अफेयर में भी मैंने डिस्कस किया था कि इसने पंकज अडवाणी को हराया है। पंकज अडवाणी विश्व चैंपियन रह चुके हैं, आदित्य मेहता ने इसको हरा दिया है। हाल ही में भारतीय रेलवे की किस इकाई द्वारा इलेक्ट्रिक इंजनों की ब्रांडिंग शुरू की गई है? तो ये इकाई है पश्चिमी रेलवे। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस चैंपियनशिप 2020 का पुरुष एकल विजेता कौन रहा है? तो ये रहा है नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ये चार ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट में से एक है ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस चैंपियनशिप, उसको इन्होंने 2020 में जो हुआ है उसको जीता है, पुरुष एकल का विजेता ये रहे हैं। सर्बियाई खिलाड़ी हैं, है ना, नोवाक जोकोविच, ध्यान रखिएगा। और आठवीं बार इन्होंने जीता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति का आयोजन किस देश के सहयोग से किया जाता है? तो यह बांग्लादेश और भारत के बीच में होता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, है ना। हर वर्ष ये होता है। 2017 में समझौता हुआ था, उसी के अनुसार ये होता है। भारत बांग्लादेश नौसेना अभ्यास 2019 में विशाखापट्टनम में आयोजित किया गया, ये भी ध्यान रखिएगा। वह संवैधानिक अनुच्छेद या अनुसूची जिसके तहत बोडोलैंड प्रादेशिक परिषद की स्थापना की गई है, तो यह है छठी अनुसूची। छठी अनुसूची का संबंध इससे है, छठी अनुसूची से संबंधित है बोडोलैंड प्रादेशिक परिषद। बीटीसी भी इसको बोलते हैं। भारत के असम राज्य में एक स्वायत्त क्षेत्र है ये, और ये भूटान और अरुणाचल प्रदेश की तलहटी द्वारा ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर जो चार जिले हैं, चिरांग, कोकराझार, बस्का और उदलगुरी, इनसे बना है ये, ठीक है। और बोडोलैंड प्रादेशिक परिषद की स्थापना संविधान के छठी अनुसूची के अंतर्गत की गई है, ध्यान रखिएगा। वह देश जिसके द्वारा सागरमाथा संवाद फोरम का आयोजन किया जा रहा है, तो ये नेपाल के द्वारा किया जा रहा है। किसके द्वारा? नेपाल के द्वारा किया जा रहा है। 2 से 4 अप्रैल 2020 को ये होना है, लेकिन देखिए कोरोना के कारण हो पाता है कि नहीं, अभी मुझे नहीं पता है कि घोषणा हुई है कि होगा या कैंसिल किया जाएगा, लेकिन मेरे ख्याल से कैंसिल हो जाएगा। इसका उद्देश्य है वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर चर्चा करना, और इसका नाम सागरमाथा जो रखा गया है वो माउंट एवरेस्ट को कहते हैं नेपाल में, उसी के नाम पे। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है, की जाएगी? तो केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री, केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री के द्वारा इसको किया जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में भारत द्वारा अमेरिका और सऊदी अरब के बीच तनाव कम करने के उद्देश्य से हॉर्मुज पीस इनिशिएटिव में भागीदारी की गई, क्या ये बात सही है? हॉर्मुज जलडमरू मध्य जो है वो पश्चिम एशिया की एक प्रमुख जलसंधि है, ये आप जानते हैं। और वो कहाँ से जाती है अगर ये आप जानते हैं तो प्रश्न का उत्तर दे देंगे। ईरान के दक्षिण में फारस की खाड़ी और ओमान खाड़ी से कोई अलग करता है, तो ये सऊदी अरेबिया के बीच में नहीं, अमेरिका और ईरान के बीच में। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। हॉर्मुज जलडमरूमध्य फारस की खाड़ी को ओमान खाड़ी से अलग करता है, ये सही है। तो दूसरा इसमें सही है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय द्वारा हॉलमार्किंग स्वर्ण आभूषणों को निम्नलिखित में से किस श्रेणी में विभाजित किया गया है? तो इसकी तीन श्रेणियां रखी गई हैं, चौदह, अठारह और बाईस कैरेट। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, चौदह, अठारह और बाईस कैरेट। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन नदी उत्तर दिशा में नहीं बहती है? तो ये गंडक नदी है, दक्षिण दिशा में ये बहती है, उत्तर दिशा में ये नहीं बहती है। बाकी चंबल, केन, बेतवा उत्तर में बहती है। भारत के कौन से राज्य में फूलर झील अवस्थित है? तो फूलर झील अवस्थित है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश, है ना। कहाँ पर है? पीलीभीत जिले में। पीलीभीत जिले में, पीलीभीत जिले में यह स्थित है उत्तर प्रदेश के। सोनभद्र जिले की सीमाएं कितने राज्य की सीमाओं को स्पर्श करती हैं? तो चार राज्यों की सीमाओं को यह स्पर्श करती है। सी ऑप्शन इसका सही है। और ये कौन कौन से राज्य हैं? एक तो इसमें हो गया एमपी, एक हो गया छत्तीसगढ़, एक हो गया इसमें झारखंड और एक हो गया बिहार। इन चार राज्यों से सोनभद्र की सीमाएं मिलती हैं। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ में स्थित है। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नैमिषारण्य तीर्थ कहाँ स्थित है? यूपी स्टेट के सब क्वेश्चन है, तो सीतापुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? सीतापुर में। लखनऊ से लगभग नब्बे किलोमीटर की दूरी पर यह स्थित है। और गोमती नदी वहां पर है, गोमती नदी के बाएं तट पर यह स्थित है। मार्कंडेय पुराण में अनेक बार इसका उल्लेख है। अट्ठासी हजार ऋषियों की तपस्थली अगर आपसे पूछा जाए, अट्ठासी हजार ऋषियों की तपस्थली अगर आपसे पूछा जाए तो ये नैमिषारण्य है। ठीक है, अगला प्रश्न, वर्तमान में वाराणसी स्थित विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो ये रानी अहिल्याबाई ने कराया था। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। कोरोना के कारण ये सब बंद चल रहा है इस समय, आप भी अपने घरों में बंद रहे। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र स्थित है कहाँ पर? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र ये गाजीपुर में स्थित है। बनारस मत टिक कीजिएगा, गाजीपुर में ये स्थित है। उदयन वासवदत्ता की कथा किससे संबंधित है? तो ये कौशाम्बी से संबंधित है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न, सूची को सुमेलित करना है। बटेश्वर, देवा, हरिदास जयंती, नौचंदी। तो बटेश्वर जो है ये हो जाएगा आगरा, देवा बाराबंकी, हरिदास जयंती, तो हरिदास जयंती कहाँ हो जाएगी? वृंदावन, सी का फोर, और नौचंदी मेरठ हो जाएगा। तीन एक चार दो, तीन एक चार दो, तो डी ए सही हो जाएगा इसका। यूपी के क्वेश्चन 2019 के पीसीएस के एग्जाम में कम पूछे गए, गलत किया आयोग ने, पूछा जाना चाहिए। हर आयोग अपने यहाँ का स्टेट जो होता है वो सबसे ज्यादा पूछता है, हमारा जो आयोग है स्टेट पूछने से कतराता है, पता नहीं क्यों। कर्मा किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? अगला प्रश्न, तो ये सोनभद्र का लोक नृत्य है। कर्मा और सीला नृत्य भी यहाँ पर है। सोनभद्र और मिर्जापुर का जो खरवार आदिवासी समूह है उसके द्वारा ये आयोजित किया जाता है। तो साथ में आप ध्यान रखिएगा, एक और याद कर लीजिए, सीला भी। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? तो ये है कौन सा? गाजियाबाद। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। सबसे ज्यादा जनघनत्व तो यहीं पर पाया जाता है, ठीक है। और वैसे देखा जाए तो यूपी का जनघनत्व अगर आपसे पूछ लिया जाए तो कितना है? आठ सौ उनतीस है, है ना। और गाजियाबाद शीर्ष पे है, फिर वाराणसी, फिर लखनऊ आता है। सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित कीजिए। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हैंडलूम, यही मैं कह रहा था कि अक्सर संस्थान से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो Indian institute of handloom Varanasi में स्थित है, तो ये हो जाएगा ए का फोर। भातखंडे संगीत संस्थान ये लखनऊ में है, बी का हो जाएगा थ्री, इलाहाबाद, और ये है निराला आर्ट गैलरी इलाहाबाद में, सी का one. Rajiv Gandhi institute of technology ये कहाँ पर स्थित है? राजीव गांधी वाला ये रायबरेली में, तो नहीं sorry sorry Nirala art gallery तो सी का टू हो जाएगा। निराला आर्ट गैलरी इलाहाबाद टू पे दिया है ना, तो ये सही है। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, ऐसी गलतियां आपसे भी एग्जाम में होती हैं, इसलिए इन क्वेश्चन को एक बार सेट करने के बाद चेक करके तब आप टिक करें उसमें, तब गोला बनाएं। यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऐसा भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। पुरुषोत्तम दास टंडन, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न, पंचायती राज एक व्यवस्था है। पंचायती राज जो व्यवस्था है ये कैसी व्यवस्था है? स्थानीय स्वशासन की, सही है। जैव संबंधों के समान विस्तरणीय प्रणाली की, जैव संबंधों के, ये गलत है, ये बिल्कुल गलत है, तो ऐसा तो दूसरा तो इसमें नहीं होगा। और पहला सही है। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की, तो इसमें जो है ये भी सही है। और पद सोपानिक संरचना की ये भी सही है। तो एक, तीन और चार ये हो जाएगा इसका उत्तर। सॉरी दो तीन चार एक तीन चार, एक तीन चार इसमें दिया है, एक तीन चार इसमें दिया नहीं है, ये गलत सेट हो गया है, तो एक तीन चार ये हो जाएगा। डी इसको हम एक तीन चार कर दे रहे हैं और इस क्वेश्चन को जो PDF आपको मिलेगा उसमें उत्तर इसका सही करके दिया जाएगा। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। कभी कभी ये गलतियां हो जाती हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य को बौद्ध धर्म का पालना कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। यहाँ पे बहुत सारे तीर्थ स्थल हैं, महात्मा बुद्ध का जन्म यहीं पर हुआ और मृत्यु भी यहीं पर हुई, बहुत सारे उपदेश भी यहीं पर दिए, काफी समय बिताया, तो इसी कारण से ये बौद्ध धर्म का पालना कहा जाता है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। भीतर गांव का मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो ये स्थित है कानपुर में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। भारत में शीर्ष नारियल उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत में शीर्ष नारियल उत्पादक राज्य है इस समय कौन सा है? केरल है। मुझे तो केरल का ही पता है। ए ऑप्शन, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, केरल। और दूसरा फिर अगर आपसे पूछा जाए तो कर्नाटक का स्थान आता है। कौन सा है? कर्नाटक। तो पहला तो केरल हो जाएगा, दूसरा कर्नाटक। अगला प्रश्न, पीएम किसान सम्मान निधि योजना किस तिथि को घोषित की गई? डेट मत भूलिएगा, 24 जनवरी 2019। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न, 10% का नियम किससे संबंधित है? तो ऊर्जा का खाद्य के रूप में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में पहुंचना, ये ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। लिंडमैन का आपने नाम सुना है? लिंडमैन ने 1942 में 10% का नियम दिया था। शाकाहारी जंतु, उन्होंने कहा कि उत्पादक की शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता का 10% भाग अपने अंदर संचित करते हैं। फिर जब कोई मांसाहारी शाकाहारी जंतु को खाता है तो उसका 10%, फिर उसके आगे 10%, ऐसे ही 10% 10% ये जाता है, 90% वेस्ट होता रहता है, मतलब नहीं मिल पाता है। तो यही है लिंडमैन का नियम। अगर ऐसे पूछा जाए लिंडमैन का नियम तब भी यही है। पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस स्थान का या के जीव अपघटित जीव कहलाते या कहला, कहलाता या कहलाते हैं, कहने मतलब एक से अधिक है तो कहलाते हैं, तो यह है कवक और जीवाणु, तो दो और तीन हो जाएगा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? तो खाद्य श्रृंखला का निर्माण कौन करता है बताइए। घास, गेहूं, आम गलत है। घास, बकरी, आदमी, बकरी, कौवा, हाथी, घास, मछली, बकरी, तो इसमें घास, बकरी, आदमी हो जाएगा। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दो भिन्न समुदायों के बीच जो संक्रांति का क्षेत्र होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं इकोटोन। डी ऑप्शन करेक्ट है। जो दो भिन्न समुदाय हैं उनके बीच का जो संक्रमण क्षेत्र होता है उसको इकोटोन कहते हैं। दो पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य में ये पाया जाता है, क्या कहते हैं इसको? इकोटोन कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ऐसे प्रश्न जो पूछे जाते हैं उसमें कई बार हमको कंफ्यूजन होने लगता है, इकोटोन कहेंगे कि इकोट कहेंगे, तो परिभाषा लेवल पे आप इसको जाने रहिए, सही रखिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? बताइए। चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गोवा, तो इनमें से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? जम्मू कश्मीर भी केंद्र शासित हो गया, लद्दाख भी हो गया, चंडीगढ़ हो गया, गोवा नहीं है। सिंपल सा प्रश्न है, बहुत सरल, मजाक किया गया है आपके साथ, तो इसमें डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? तो सही सुमेलित कौन सा है आपको बताना है। औरंगाबाद, आंध्र प्रदेश गलत है, औरंगाबाद तो महाराष्ट्र में है, पालनपुर गुजरात ये सही है, हुबली महाराष्ट्र, हुबली कर्नाटक में है, ये गलत है, गुंटूर आंध्र प्रदेश में है, ये भी गलत है। तो इसमें बी ऑप्शन इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, पालनपुर गुजरात में। ये आपको कैसा लगा हमको जरूर बताएं, अपना स्कोर जरूर शेयर करें, तभी मैं अगला आपको मॉक टेस्ट फोर दूंगा और इसका PDF आपको uppsctarget.com के डाउनलोड सेगमेंट में मिल जाएगा। और आपको टेलीग्राम आप हमारा ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम पर सर्च करिए IAS Prep academy, वहां पर ये PDF दे दिया जाएगा। और आप पढ़ते रहिए अच्छे से, घर पे रहिए, सेफ रहिए, कोरोना से बचे रहिए, पढ़ते रहिए। एग्जाम जब होंगे तब एग्जाम दीजिएगा। वैसे भी पीसीएस का एग्जाम 21 जून तक है। आशा करता हूँ आप लोगों को भी यही आशा करना चाहिए कि तब तक सारी स्थितियाँ सही हो जाएंगी, पूरा विश्व जो कोरोना से जूझ रहा है सही हो जाएगा। सरकार का आप सहयोग करिए, लोगों को अवेयर करिए जो लोग कोरोना को बहुत हल्के में ले रहे हैं, नहीं जानते हैं। और फिर मिलते हैं हम अगली आपकी किसी नई क्लास में। Thank you, thank you very much.